राम राम प्यारे साथियों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से अपने Formnotice यूट्यूब चैनल के ऊपर। इस वीडियो के अंदर बात करेंगे भाई दिल्ली पुलिस वैकेंसियों को जो आने वाली हैं 2023 के अंदर, इन भर्तियों के बारे में इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बात करेंगे भाई। जो 6000 प्लस वैकेंसी आएंगी कांस्टेबल भर्ती 2023 के अंदर भाई, कब तक आएंगी आप लोगों के लिए भर्ती, क्या पहले अब की बार फिजिकल होगा या एग्जाम होगा, इन चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बात करेंगे कि आप लोगों के लिए जो वैकेंसियां हैं वो दिल्ली पुलिस लेगी या एसएसएससी के द्वारा ही आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा, या कौन सी भर्ती एसएससी लेगी या नहीं लेगी, इन चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर डिटेल से बात करेंगे। और आप लोगों को जो नोटिस जारी हुआ था उस नोटिस के बारे में भी बताएंगे कि ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में कितनी वैकेंसियां, जनरल में कितनी हैं और टोटल वैकेंसियां कितनी हैं, और 2023 के लिए जो कांस्टेबल की भर्ती है भाई वो कब तक आने की संभावना है, इन बातों के बारे में इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल से बात करेंगे दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि जिस भी बच्चे का दिल्ली पुलिस के अंदर लगने का मन है वो इन वैकेंसियों को देखकर अपने आने वाली परीक्षा या फिजिकल के लिए तैयारी कर सके। तो और उसके साथ साथ अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो दोस्तों ये एक नोटिस जारी हुआ था, आप सभी को पता है इस नोटिस के बारे में। 6/1/2023 के अंदर ये नोटिस जारी किया गया था दिल्ली Delhi Police Constable वैकेंसियों के लिए। 2023 के अंदर जो वैकेंसी आनी थी दोस्तों, उन वैकेंसियों के लिए एक नोटिस जारी किया गया था 6/1/2023 को। और इसके अंदर जो वैकेंसियाँ थी आप लोगों के लिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि दोस्तों आप लोगों के लिए जो वैकेंसियाँ हैं वो वैकेंसियाँ कितनी रहने वाली हैं और टोटल किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी आएंगी, मेल और फीमेल के लिए कितनी वैकेंसियाँ होंगी। 6433 वैकेंसियाँ दोस्तों टोटल, यानी कि बहुत बड़ी भर्ती है जो आप लोगों के लिए दिल्ली पुलिस के अंदर आने वाली है। 6033 वैकेंसियाँ आप लोगों के लिए यहाँ पर आने वाली हैं, जो मेल और फीमेल वैकेंसियाँ भाई आप लोगों के लिए अलग से वैकेंसी आएंगी। यहाँ पर जो 4310 वैकेंसी है वो मेल के लिए होंगी और इसके अलावा भाई 2123 वैकेंसियाँ जो बाकी बच गई दोस्तों वो फीमेल के लिए होंगी। और जो अब मेल है भाई चौदह तिरतालीस सौ दस वैकेंसी जो मेल की है इसके अंदर से किस कैटेगरी लिए कौन सी वैकेंसी होंगी, जो जनरल की वैकेंसियाँ भाई 200 आप लोगों के लिए दोस्तों इसके अंदर जो वैकेंसियाँ रहने वाली हैं 2691 पदों के ऊपर आप लोगों के लिए जनरल के अंदर वैकेंसियाँ हैं। ईडब्ल्यूएस के अंदर 468 वैकेंसियाँ हैं जो ईडब्ल्यूएस कोटा है दोस्तों उसके अंदर, और ओबीसी के अंदर आप लोगों के लिए दो सौ उनतालीस वैकेंसियाँ आएंगी और एससी है जो भाई 673 वैकेंसी आप लोगों के लिए आएंगी। तो दोस्तों इसके अलावा भाई जो एसटी है भाई, यानी कि जो एसटी कास्ट से बिलोंग करते हैं उनके लिए आप लोगों के लिए दो सौ पदों के ऊपर वैकेंसी आने वाली हैं। बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर आप लोगों के लिए वैकेंसी है, ऑल इंडिया के अंदर किसी भी स्टेट से है तो आप सभी इन वैकेंसियों के, के लिए अवेलेबल हैं दोस्तों। यहाँ पर आप लोगों की अठारह साल एज रखी गई है, अठारह साल से लेकर पच्चीस साल की एज तक वाले जो स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर अपना फॉर्म है जो वो अप्लाई कर सकते हैं। और जो आप लोगों का एज रिलैक्सेशन है भाई, वो आप लोगों को जो ऑफिशियल नोटिस आएगा दोस्तों उसको अंदर आप लोगों को पता भी चल जाएगा कि कितनी एज है जो वो आप लोगों को छूट के लिए दी जाएगी। जो कैटेगरी वाइज होते हैं, क्या ओबीसी में भी छूट मिलेगी, ईडब्ल्यूएस में मिलेगी या एससी एसटी में कितनी एज है जो वो रिलैक्सेशन के आधार पर आप लोगों को दी जाएगी, वो ऑफिशियल नोटिस के आधार पर ही देखा जाएगा। और जो आप लोगों के लिए एज होगी, क्या वो एक एक दो हज़ार तेईस के अनुसार होगी या जिस दिन से फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे या लास्ट डेट तक की होगी, उन चीज़ों का दोस्तों जब आपके लिए ऑफिशियल नोटिस जारी होता है वहीं पर इन चीज़ों का पता है वो चलता है। इसके अलावा जो फीमेल कैंडिडेट है भाई इक्कीस सौ तेईस पद आप लोगों के लिए टोटल हैं। और इनके अलावा भाई जो you are category यानी कि जनरल जो कैटेगरी है भाई यहाँ पर तेईस सौ चौबीस पद आप लोगों के लिए हैं। इसके अलावा ई डब्ल्यू एस के लिए तीन सौ इकतीस पद हैं, ओ बी सी के लिए एक सौ अठारह पद हैं और जो एस सी कैंडिडेट है भाई तीन सौ इकतीस पद आप लोगों के लिए हैं। और एस टी जो कास्ट है भाई उसके लिए एक सौ उन्नीस पदों के ऊपर आप लोगों के लिए वैकेंसियाँ हैं जो अवेलेबल हैं। तो यहाँ पर आप लोगों के लिए मेल और फीमेल बहुत ज़्यादा मात्रा के अंदर आप लोगों के लिए वैकेंसियाँ निकाली गई हैं। इससे पहले इतनी ज़्यादा बड़ी भर्ती अभी तक देखने को नहीं मिली थी दिल्ली पुलिस के अंदर दोस्तों। अब जो आप लोगों के लिए यहाँ पर जो बात है भाई दोस्तों, जो एसएससी एमटीएससी लाइन की वैकेंसी आनी थी वो भी आठ सौ ग्यारह पदों के ऊपर पोस्ट आनी थी, वो दो हज़ार बाईस के अंदर निकली थी, वो किसी वजह से डिले कर कर अब दो हज़ार तेईस के अंदर आप लोगों के लिए वैकेंसियाँ जो वो निकालने का काम है वो किया जाएगा। यहाँ पर अभी तक एक बात स्पष्ट नहीं हुई है दोस्तों कि अब की बार जो आप लोगों की भर्ती है वो एसएससी के द्वारा कंडक्ट करवाई जाएगी या दिल्ली पुलिस के द्वारा कंडक्ट करवाई जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर ये देखने वाली बात है, इसी चीज़ को देखते हुए अभी तक आप लोगों के लिए जो ओड ऑफिशियल नोटिस है वो जारी नहीं किया गया है, उसके लिए अभी आप लोगों को थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ेगा। बहुत सारे यूट्यूब चैनलों के ऊपर दिखाया गया है कि दोस्तों अप्रैल महीने के अंदर आप लोगों की परीक्षा हो जाएगी, फरवरी महीने के अंदर आप लोगों के लिए फॉर्म भरने जो वो स्टार्ट हो जाएंगे, या आप लोगों की क्या चीज़ें पहले होंगी क्या बाद में होंगी। दोस्तों यहाँ पर एक बात मैं अभी तक स्पष्ट कर देता हूँ, अभी तक ये स्पष्ट नहीं हुआ कि आप लोगों का जो भर्ती है वो एसएससी के द्वारा निकाली जाएगी या दिल्ली पुलिस के द्वारा निकाली जाएगी। तो दोस्तों जिस दिन ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी भाई उसके बाद ही आप लोगों के लिए जो ऑफिशियल लेटर है वो जारी कर दिया जाएगा। मान के चलो दोस्तों अगर एसएससी आप लोगों के लिए शेड्यूल जारी करती है तो यहाँ पर आप लोगों का पहले एग्जाम होगा, यहाँ पर आप लोगों के लिए जो एग्जाम होगा, इसके बाद आप लोगों की फिजिकल होगी। दोस्तों अगर मान के चलो आप लोगों का जो शेड्यूल है वो दिल्ली पुलिस के द्वारा जारी किया जाता है।
यानी कि किसके द्वारा, दिल्ली, दिल्ली पुलिस के द्वारा शेड्यूल जारी किया जाता। तो यहाँ पर पहले आप लोगों के लिए फिजिकल होगा भाई, यहाँ पर आप लोगों के लिए पहले फिजिकल होगा, इसके बाद आप लोगों का एग्जाम है जो वो संभव होगा दोस्तों। ये चीज़ें यहाँ पर अलग-अलग हैं, क्योंकि दिल्ली पुलिस का रूल है कि वो पहले आप लोगों का फिजिकल लेगी, उसके बाद एग्जाम लेगी। एसएससी पहले आप लोगों के लिए एग्जाम लेगी, उसके बाद आप लोगों का फिजिकल और पीएसटी जो बाकी रहेगा वो लेगी दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ और है, जब भी आप लोगों के लिए ऑफिशियल लेटर जारी किया जाता है या ऑफिशियल नोटिस फॉर्म है जो वो जारी किए जाते हैं या फॉर्म भरने स्टार्ट किए जाते हैं, कम से कम आप लोगों को एग्जाम या फिजिकल की तैयारी के लिए तीन से चार महीने का टाइम है जो वो मिलेगा। मान के चलो दोस्तों, अगर पच्चीस, छब्बीस, सताईस तारीख फरवरी के बाद, फरवरी महीने के अंदर भी फॉर्म आप लोगों के स्टार्ट होते हैं भरने के लिए, कम से कम पंद्रह से बीस दिन आप लोगों को फॉर्म भरने के लिए दिए जाएंगे, यानी कि मार्च के मिड या एंड तक आप लोगों के फॉर्म जो वो फिल करवा लिए जाएंगे। मान के चलो दोस्तों, मैंने पक्का नहीं बोला है कि ये एक वैसे डेट संभावना बताई है, क्या कुछ प्रोसीजर होता है। वैसे मान के चलो भाई पंद्रह से बीस दिन आप लोगों को फॉर्म भरने के लिए दिए जाते हैं। इसके, इसके फिर बाद में भाई करेक्शन डेट भी आती है या कुछ और चीज़ें हैं जो उसके लिए नोटिस है वो डाला जाता है, यानी कि फरवरी महीना आप लोगों का वैसे चला जाएगा। इसके तीन या चार महीने बाद ही आप लोगों के लिए एग्जाम या फिजिकल का शेड्यूल है वो जारी किया जाता है दोस्तों। इतना टाइम लग जाता है रोल नंबर बनाने में भी, किसी भी चीज़ में टाइम तो लगता ही है तीन से चार महीने का। मान के चलो भाई तीन और चार सात, यानी कि छठे और सातवें महीने के अंदर आप लोगों के लिए जो, अ, P S T, P M T या जो भी आप लोगों का एग्जाम पहले होगा या P S T, P M T पहले होगी, तो वहाँ तक आपको इतना टाइम जरूर मिलेगा। तो दोस्तों आप लोग उस टाइम के अंदर भी अपनी तैयारी है जो वो अच्छे ढंग से कर सकते हैं। यानी कि दिल्ली पुलिस का अभी तक ये शॉर्ट नोटिस जारी किया गया था और ये शॉर्ट नोटिस को आए हुए भी आज एक महीना हो चुका है दोस्तों। आप देख सकते हैं एक महीना हो चुका है आज पूरा इस शॉर्ट नोटिस को आए हुए, लेकिन अभी तक भी इसके आगे की जो प्रक्रिया है वो शुरू नहीं की गई है। यही संभावना कि दोस्तों अगर संभव हुआ तो मार्च के अंदर, मार्च के अंदर आप लोगों के लिए फॉर्म भरने का जो लिंक है वो खोल दिया जा सकता है। संभावना है दोस्तों, पक्का कन्फर्म नहीं है, क्योंकि किसी भी टाइम, क्योंकि एसएससी और दिल्ली पुलिस के अंदर जो, अ, मीटिंगें का दौर चल रहा है वहाँ पर कुछ न कुछ निर्णय है जो वो बहुत जल्द आप लोगों के लिए निल-, निकल कर आने वाला है, क्योंकि चौंसठ सौ प्लस पदों के ऊपर आप लोगों के लिए वैकेंसियाँ जो वो आने वाली हैं। मैंने एक एक चीज़ आप लोगों को बताई कि मेल और फीमेल के लिए और रिजर्व कैटेगरी के लिए कितनी कितनी वैकेंसियाँ हैं और कब तक आप लोगों के लिए जो फिजिकल या एग्जाम होगा वहाँ पर तीन से चार महीने का टाइम है जो वो आप लोगों के लिए ज़रूर मिलेगा दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों जहाँ पर भी कोई भी फॉर्म है उसको भरने का जो ऑप्शन है दोस्तों वहाँ वो आप लोगों को Formnotice वेबसाइट है भाई दोस्तों, Formnotice वेबसाइट है एकमात्र भरोसा, ऑल इंडिया की सबसे ज़्यादा वैकेंसी और सबसे फास्ट अपडेट है जो वो यहीं पर दी जाती है दोस्तों किसी भी वैकेंसी की। और दोस्तों इसका टेलीग्राम चैनल भी है जिसके ऊपर सड़सठ हज़ार प्लस यानी कि सड़सठ हज़ार प्लस सब्सक्राइबर हैं दोस्तों। Formnotice के नाम से ही टेलीग्राम चैनल है, उस चैनल के साथ भी जरूर जुड़ जाना दोस्तों। वहाँ पर ऑफिशियल नोटिस, ऑफिशियल, अ, किसी भी चीज़ का ऑफिशियल नोटिस, किसी भी भर्ती की एडवर्टाइजमेंट या रिजल्ट हो गया, आंसर की कुछ भी हो सकता है, तो वो सबसे पहले और अच्छी समझदारी के साथ आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल के ऊपर डाल दिया जाता है दोस्तों। Thank you.